हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं gk nice YouTube channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में भी आपको पादप जगत के वर्गीकरण से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न मिलने वाले हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, व्याख्या सहित यहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो एंड तक जरूर देखें। अच्छी लगे लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन है, एच आई वी द्वारा होने वाला रोग है। देखिए, एच आई वी द्वारा रोग जो होता है वो एड्स होता है। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, H I V. H I V की फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस, ठीक है। और एड्स एक टी फोर लिम्फोसाइट की कमी के कारण एड्स होता है, ठीक है। और आपको बता दूं, ये रेट्रोवायरस का एक सदस्य है, ठीक है। एच आई वी रेट्रोवायरस परिवार का एक सदस्य है, जो कि एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम के कारण बनता है, जो कि मनुष्य में एक अवस्था है जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र विफल होने लगता है। हमारी जो प्रतिरक्षा रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है, वह जो तंत्र होता है हमारा, वो विफल होने लगता है। इसके परिणाम स्वरूप संक्रमण हो जाता है, जिसमें मृत्यु का खतरा हो जाता है। एच आई वी का जो संक्रमण रक्त के कारण फैलता है, वीर्य के कारण फैलता है और माँ के दूध से भी आप एड्स हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स जिस वायरस के कारण होता है उसका अनुवांशिकी पदार्थ है। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एक सूची आरएनए, यानी एक स्टैंडर्ड आरएनए। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। इसको एक सूची आरएनए भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स का कारण है। एड्स का कारण है, आप सभी जानते हैं, वायरस। तो वायरस के कारण क्या होता है? एड्स होता है, ठीक है। एड्स आप सभी समझते हैं, एड्स हो जाने पर मानव की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको ये जकड़ लेता है और उसको कमज़ोर करने लगते लग कमज़ोर करने लगता है, जिस कारण जो है एड्स से जो ग्रसित व्यक्ति है उसकी मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इबोला क्या है? इबोला एक महामारी आपने देखी थी, अफ्रीका में आई थी और ये वायरस के कारण आई थी। बहुत ही खतरनाक बीमारी थी ये। इबोला वायरस से होता है। आपको बता दूं, इबोला एक वायरस है यानी विषाणु है। यह वर्तमान में एक गंभीर बीमारी का रूप धारण कर चुका है। इस बीमारी में शरीर में नसों से खून बाहर आने लगता है। जो हमारे शरीर में नसें हैं उनमें से खून बाहर आने लगता है, जिससे अंदरूनी रक्तस्राव प्रारंभ हो जाता है। ये घातक बीमारी है जिसमें दस प्रतिशत रोगियों की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स फैलता है। देखिए, एड्स फैलता है शारीरिक संपर्क से। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, शारीरिक संपर्क से एड्स फैलता है। विषाणु में क्या होता है? देखिए, विषाणु में क्या होता है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन में विषाणु में होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्स क्या है? S A R S. देखिए, सार्स है एक विषाणु जनित रोग। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा विषाणु। जो खसरा होता है वो विषाणु के कारण होता है। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपको बता दें खसरा श्वसन प्रणाली में वायरस विशेष रूप से मार्बिली वायरस के जीन्स पैरामिक्सो वायरस के संक्रमण से होता है। मोरबिली वायरस भी अन्य पैरामिक्सिको वायरस की तरह एक एकल ऐसा नकारात्मक भावना वाले आरएनए वायरस द्वारा घिरे होते हैं। इसके लक्षण में बुखार, खांसी, बहती हुई नाक और आंखें लाल हो जाती हैं। सामान्यकृत मैकुलोपापुलर एरिथेमाटस चमकते भी शामिल इसमें हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? तो विषाणु के कारण होता है चेचक। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चेचक। ठीक है, चेचक इसको हम शीतला के नाम से जानते हैं, बड़ी माता के नाम से जानते हैं या स्मॉल पॉक्स भी इसको बोलते हैं। किस किस नाम से जानते हैं? शीतला, दाने निकल जाते हैं बॉडी पर, लाल लाल दाने, बड़ी माता के नाम से हम चेचक को जानते हैं, स्मॉल पॉक्स के नाम से जानते हैं। एक विषाणु से होने वाला रोग है। सर्वप्रथम सत्रह सौ छब्बीस, सर्वप्रथम सत्रह सौ छब्बीस में डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने पता लगाया कि चेचक विषाणु के कारण होता है और चेचक के टीके की एडवर्ड जेनर ने खोज की थी। ठीक है, चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। सत्रह सौ छब्बीस में एडवर्ड जेनर ने ही पता लगाया था चेचक विषाणु के कारण होता है और चेचक के नाम है शीतला, बड़ी माता या स्मॉल पॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जंतुओं में होने वाले फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? देखिए ये रोग भी ये जंतुओं में होता है। ठीक है, तो ये होता है विषाणु से। इसमें खुरपका मुंहपका इसके को हम इस नाम से भी जानते हैं, खुरपका मुंहपका। ठीक है, जब ये बीमारी होती है जो खुर पक जाते हैं पैरों में, जो पैर होते हैं जानवरों के वो पक जाते हैं और मुंह आ जाता है। ठीक है, इस बीमारी में तो खुरपका और मुंहपका के नाम से हम इसको जानते हैं। ठीक है, और ये किससे होता है? ये विषाणु से होता है। ये अत्यंत संक्रमण और घातक विषाणु जनित रोग है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर आदि पालतू जानवरों पशुओं में ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व है। देखिए मोजेक रोग जो आलू में आता है ये विषाणु के कारण आता है। किसके कारण? विषाणु के कारण। ठीक है, वायरस के कारण एक प्रकार की पौधों की बीमारी है। लक्षण मुख्य रूप से पत्तियों में दिखाई देते हैं। इसमें कभी-कभी असामान्यता जैसे स्टेम, पुष्प पैटर्न, पंखुड़ियों और फलों जैसे असामान्यता इसमें हो जाती है। नेक्स्ट है, शैवाल विज्ञान का आ, किसका अध्ययन है? शैवाल विज्ञान किसका अध्ययन है? एल्गोलॉजी। तो इसमें आ जाएगा सही आंसर फाइकोलॉजी। सही आंसर आ जाएगा तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। इसको हम एल्गोलॉजी के रूप में भी जानते हैं। फाइकोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें अक्सर वनस्पति विज्ञान के बारे में बताया गया है। शैवाल जलीय परिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों के रूप में महत्वपूर्ण है। अधिकांश शैवाल यूकेरियोटिक प्रकाश संश्लेषक जीव होते हैं जो गीले वातावरण में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शैवालों की जो कोशिका भित्ति बनी होती है वो सेल्यूलोज की बनी होती है। सही आंसर यहाँ पर आपका बन जाएगा ऑप्शन सी, सेल्यूलोज। शैवालों की कोशिका भित्ति द्विस्तरीय होती है। अतिरिक्त स्तर सेल्यूलोज का बना होता है। बाह्य स्तर मुख्य रूप से प्रोटोपेक्टिन का बना होता है जो जल में अघुलनशील होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा यूक्लोरेला। यूक्लोरेला इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, सरगासो समुद्र का नाम पड़ा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पड़ा है शैवाल के कारण। कहीं के कारण? शैवाल के कारण। सरगासो समुद्र का नाम पड़ा शैवाल के कारण। सारगैसो सागर जो है उत्तरी अटलांटिक महासागरों के मध्य चारों ओर प्रभावित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित शांत एवं स्थिर जल के क्षेत्र को सारगैसो या सारगासो सागर कहा जाता है, जो जड़विहीन होती है या गल्फ स्ट्रीम, कनारी और उत्तरी विषुवत धाराओं के चक्र के बीच स्थित शांत जल क्षेत्र है। और इसके तट पर मोटी समुद्री घास तैरती है। इस घास को हम पुर्तगाली भाषा में सारगेसम कहते हैं, जिसके नाम पर ही इसके नाम, इसका नाम सारगैसो सागर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गल गंड रोग से बचा जा सकता है और कुछ समुद्री खरपतवार खाने में इसका इलाज होता है क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में होता है। इसमें प्रचुर मात्रा में होता है आयोडीन। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आयोडीन। देखिए आयोडीन एक रासायनिक तत्व है। आयोडीन हमारे आहार के प्रमुख पोषक तत्वों में से एक है और इसकी कमी से दिमाग और शरीर में जो है विकास की जो से जुड़ी कई बीमारियां हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? देखिए किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? लेमिनेरिया। लेमिनेरिया से आयोडीन प्राप्त होता है। लेमिनेरिया नाम की शैवाल होती है जिससे हमें आयोडीन प्राप्त होता है। ऑप्शन बी क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। केल्प प्राप्त होता है। देखिए केल्प जो प्राप्त होता है ये होता है समुद्री शैवाल से। किससे होता है? समुद्री शैवाल से। Option B sorry A question का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वपोषित है?
सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा शैवाल। शैवाल स्वपोषित होते हैं, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। शैवाल सरल सजीव हैं। अधिकांश शैवाल पौधों के समान सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, अर्थात स्वपोषी होते हैं। ये एक कोशिकीय से लेकर बहुकोशिकीय अनेक रूपों में भी हो सकते हैं, परंतु पौधों के समान इसमें जड़, पत्तियां आदि रचनाएं नहीं पाई जाती हैं। ठीक है, शैवाल समुद्र में पाई जाती हैं, इनमें जड़ें और पत्तियां की रचनाएं नहीं पाई जाती हैं। एक कोशिका से लेकर बहुत सारी कोशिकाएं तक ये हो सकती है। सेवेंटी वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य करता है? सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नील हरित शैवाल। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नील हरित शैवाल। नील हरित शैवाल एक जीवाणु फाइलम होता है जो प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा उत्पादन करते हैं। नील हरित कई वायुमंडलीय नाइट्रोजन यौगिकरण कर धान की फसलों को आंशिक मात्रा में नाइट्रोजन पूर्ति कराता है। जैविक खाद रासायनिक उर्वरक का सस्ता व सुलभ विकल्प है जो धान की फसलों को न सिर्फ 50 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की पूर्ति करता है, बल्कि उस धान के खेत में नील हरित कई जो शैवाल होती हैं अवशेषों से बने सकेंद्रीय खाद के रूप में उसकी गुणवत्ता और उर्वरकता कायम रखने में मददगार भी साबित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष कार्यक्रमों में ऑक्सीजन की आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले एक कोशिकीय शैवाल का नाम है। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कैलोरेला। ऑप्शन सी सही आंसर होगा कैलोरेला। कैलोरेला से हम पर्याप्त परिणाम में ऑक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं। वैज्ञानिक यह खोज कर रहे हैं कि ऑक्सीजन को कैसे कृत्रिम उपयोगों द्वारा शैवाल से निकालकर औद्योगिक कार्यों में प्रयुक्त किया जा सकता है। और संकटकालीन में जो है संकट को दूर करने के लिए कैलोरेला नामक शैवाल बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो सकता है। यह शैवाल पौष्टिक पदार्थ से परिपूर्ण है। यह फैलने के लिए अधिक स्थान भी ले नहीं लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये होता है शैवाल के कारण। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। देखिए, ट्राइकोडेसेमिया इरिथियम नामक हरी शैवाल और नीली शैवाल लाल सागर के जल के ऊपर तैरती हैं। यह सागर को लाल रंग प्रदान करती है, इसी कारण जो है सागर को लाल सागर कहा जाता है। एगार एगार किससे तैयार होता है? देखिए, एगार एगार जो तैयार होता है ये शैवाल से होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। एगार एगार एक खाद्य शैवाल है। ठीक है, एगार एगार एक खाद्य शैवाल है।
वनस्पति जगत के गैर हरित विषम पोषित पौधे कौन से होते हैं? सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फंजाई। ऑप्शन बी सही आंसर होगा फंजाई। इसको हम कवक बोलते हैं, फंगस बोलते हैं। जीवों का एक विशाल समुदाय है जिसे साधारणतः वनस्पति में वर्गीकृत किया जाता है। इस वर्ग के सदस्य पर्णहरिम क्लोरोफिल जिसको हम बोलते हैं रहित होते हैं। इसमें प्रजनन बीजाणुओं द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? यानी जो सेल वाल होती है कोशिका भित्ति, ये किसकी बनी होती है? ये बनी होती है काइटिन या हेमीसेल्यूलोज। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन या हेमीसेल्यूलोज की बनी होती है। कोशिका भित्ति का कार्य कोशिका को निश्चित आकार प्रदान करना और प्रोटोप्लाज्मा की रक्षा करना होता है कोशिका भित्ति का कार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवकों द्वारा संचित भोज्य पदार्थ किस रूप में संचित होता है? तो ये होता है ग्लाइकोजन के रूप में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। सभी कवक सदैव होते हैं। देखिए सभी कवक सदैव होते हैं विविध पोषी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। सभी कवक होते हैं विविध पोषी। सभी कवक जो है पर्णहरित विहीन होते हैं। ये अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते बल्कि विविध पोषी होते हैं। यह संवहन ऊतक रहित होते हैं। इसमें संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में रहता है और इनकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। माइकोराइजा सहजीवी संबंधी होते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कवक तथा ऊंचे पौधों की जड़ों के बीच। वृक्षों की छाल पर उगने वाला कवक कहलाते हैं। देखिए वृक्षों की छाल पे जो कवक उगता है ये होता है कोर्टिकोलस। क्या होता है? कोर्टिकोलस। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कोर्टिकोलस। आपको बता दें पेड़ों की छाल पर उगने वाले लाइकेन की कोर्टिकोलस तथा खाली चट्टानों पर उगने वाली लाइकेन को सेक्सीकोलस कहते हैं। देखिए पेड़ की छाल पर जो उगने वाला लाइकेन होता है, कवक होता है, उसको हम कोर्टिकोलस बोलते हैं। और खाली चट्टानों पर जो उगने वाला लाइकेन होता है, कवक होता है, उसको बोलते हैं हम सेक्सीकोलस। लाइकेन थेलोफाइटा प्रकार की वनस्पति है जो कवक तथा शैवाल दोनों से मिलकर बनती है और इसमें कवक तथा शैवाल का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर पर उगने वाला कवक कहलाता है। देखिए गोबर पर उगने वाला कवक जो कहलाता है ये कहलाता है आपका कोर्फोफिलस। कोर्पोफिलस बोलते हैं इसको हम। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? तो फ्रेंड्स ये कवक में नहीं होता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कवक।
आलू का लेट ब्लाइट उत्पन्न होता है। सो फ्रेंड्स ये जो उत्पन्न होता है फाइटो फाइटोप्थोरा इन्फ्रेस्टेंस से होता है, इन्फ्रेस्टेंस से होता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। डबल रोटी के निर्माण में काम आने वाला कवक है। देखिए डबल रोटी में जो काम आने वाला कवक होता है सैक्रोमाइसिस सेरोवेसी, सैक्रोमाइसिस सेरोवेसी डबल रोटी के निर्माण में काम आता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेनिसिलियम क्या है? देखिए पेनिसिलियम है कवक। क्या है? कवक। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। पेनिसिलियम क्या है? एक कवक है जिसमें पेक्टिनेज एंजाइम प्राप्त किया जाता है। पेनिसिलियम एक कवक है और इसमें पेक्टिनेज एंजाइम प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज जो की थी आ, ये की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और आपको बता दें पहली बार जो इसकी जो खोज की थी वो 1928 में की थी इन्होंने। कब की थी? 1928 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आरगोट किससे प्राप्त होता है? देखिए आरगोट जो प्राप्त होता है ये होता है क्लेविसेप से, क्लेविसेप से प्राप्त होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आर्गट एक दवा है जिसमें अनैच्छिक मांसपेशियों में संकोच होता है, इसलिए प्रसव के बाद असामान्य रक्त स्राव रोकने के लिए स्त्री को यह दिया जाता है। अधिक मात्रा में खाने पर यह तीव्र विष का गुण दिखाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। औद्योगिक स्तर पर पेनिसिलिन प्राप्त किससे किया जाता है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पेनिसिलियम क्राइसोजेनम से प्राप्त किया जाता है। क्राइसोजेनम पेनिसिलियम। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जब गेहूं के गुथे हुए आटे में, क्वेश्चन है यीस्ट में कायिक जनन होता है। देखिए यीस्ट में कायिक जनन जो होता है ये होता है मुकुलन द्वारा। किस द्वारा होता है? मुकुलन द्वारा होता है। ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आपको बता दें मुकुलन की एक प्रक्रिया में एक छोटा अंकुर जनिक जीव के शरीर पर विकसित होता है और समय आने पर नए जीव के निर्माण के लिए खुद को जनक जीव से अलग कर लेता है। हाइड्रा और यीस्ट में मुकुलन होता है। बीजाणु का निर्माण एक कोश के और बहुकोश के दोनों ही प्रकार के जीवों में होता है। यह प्रक्रिया पौधों में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा खाने योग्य कवक है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा खाने योग्य जो कवक है वो एगेरिक्स है। क्या है? एगेरिक्स। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। एगेरिक्स मशरूम और एक फंगस है, यह एगेरिक्स प्रजाति से संबंध रखता है। इसमें खाद्य और जहरीले दोनों ही प्रकार के मशरूम आते हैं और इसकी उत्पत्ति ब्राज़ील में हुई थी, लेकिन चीन, जापान और ब्राज़ील में बिक्री के लिए इसे उगाया जाता है। एगेरिक्स मशरूम से निकाले गए केमिकल युक्त आर्क को दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलएसडी किससे प्राप्त होता है? देखिए एलएसडी जो प्राप्त होता है वो कवक से प्राप्त होता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कवक। और इसको हम L S D twenty five के नाम से भी जानते हैं। यह रंगीन, स्वादहीन एवं गंधहीन क्रिस्टलीय पदार्थ होता है जो कि पानी और अल्कोहल में आराम से घुल जाता है। यह औषधि battery acid, dots, barrels, ghost आदि के नाम से भी जाना इसको जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक किसमें उत्पन्न होते हैं? तो ये उत्पन्न होते हैं आपके स्ट्रेप्टोमाइसिन में। किसमें होते हैं? स्ट्रेप्टोमाइसिस में होते हैं या माइसिन इसको बोलते हैं। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन को किसने पृथक किया? देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिन को जो पृथक किया था वाक्समैन ने किया था। किसने किया था? वाक्समैन ने। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। टिक्का रोग किसमें होता है? इंपॉर्टेंट है टिक्का रोग। टिक्का रोग होता है मूंगफली में। सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा टिक्का रोग। मूंगफली में उगने वाले सर्वाधिक खतरनाक रोग है मूंगफली का टिक्का रोग। प्रमुखतः दो कवक सार्कोस्पोरा पार्सोनेटा कवकों द्वारा होता है। इस रोग में क्या होता है? पत्तियों पर हल्के भूरे रंग के गोल धब्बे बन जाते हैं और जिसके चारों तरफ निचली सतह पर पीले घेरे होते हैं। गन्ने में लाल सड़न रोग, रेड रोट इसको बोलते हैं। सो फ्रेंड्स ये किसके द्वारा उत्पन्न होता है? ये होता है कवक के द्वारा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कवक। आपको बता दें गन्ने में जो लाल सड़न रोग होता है ये कैलोट्रोट्राइक्रम के कारण होता है। और आपको बता दें लाल सड़न रोग के कारण गन्ने का इसको कैंसर भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य खाद्य छत्रक क्या होता है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कसकर ठसाठस भरे कवक जाल। कसकर ठसाठस भरे कवक जाल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मशरूम क्या है? इंपॉर्टेंट है। मशरूम क्या है? मशरूम एक कवक है। सही आंसर क्या हो जाएगा? मशरूम एक कवक है। आपको बता दूं मशरूम खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। वैसे तो मशरूम की सब्जी हर कोई खाना पसंद करता है, लेकिन शायद ही कोई इसके फ़ायदे जानता है। Antioxidants, protein, vitamin D, selenium और जिंक से भरपूर मशरूम का इस्तेमाल कई दवाई बनाने में भी किया जाता है। प्रथम वियुक्त प्रतिजैविक कौन सा था? तो प्रथम वियुक्त जो था ये पेनिसिलिन था। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? ये इंपॉर्टेंट है, ये कवक से उत्पन्न होती है। एथलीट फुट नामक जो बीमारी होती है उत्पन्न, ये कवक से होती है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। इसको हम बोलते हैं पैर की दाद। एथलीट फुट कवक द्वारा लगने वाला रोग है जिसमें पाँव की त्वचा सल्की होकर छूटती है। इसमें खुजली भी होती है, इसे एथलीट्स फुट भी कहते हैं। यह ट्राइकोफाइटन वंश के कवक के कारण उत्पन्न होती है। यह प्राय नम क्षेत्रों में नंगे पांव चलने के कारण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है। तो ये थे पचास महत्वपूर्ण प्रश्न। व्याख्या सहित वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.